Hi friends, very good morning and welcome back to Study Classes. तो प्यारे दोस्तों, आज मैं जुड़ा हूं आपके साथ कुछ बातें शेयर करने के लिए, डिस्कस करने के लिए, बातें कुछ जो मेरे मन में आ रही थी। इस बार का पूरा जो हमारा नेट का एग्जामिनेशन का पूरा सिस्टम रहा है, सिनेरियो रहा है, तो पूरे सीन को देखते हुए मेरे मन में कुछ बातें आ रही थी। और अभी कल हमारी जो फाइनल आंसर की है वो भी आ चुकी है। फाइनल आंसर की के साथ रिजल्ट पता नहीं क्यों नहीं आया, और इसके साथ साथ दिसंबर के एग्जामिनेशन को लेकर, 2024 दिसंबर के एग्जामिनेशन को लेकर भी कुछ डाउट्स थे आपके मन में, तो मुझे लगा कि उन पे बातें करनी चाहिए। तो आज का सेशन केवल इसी इसी चीजों के ऊपर रहने वाला है। तो कुछ बातें मैं आपके साथ शेयर करूंगा जो मुझे लगा कि हाँ शेयर करनी चाहिए। कुछ सुझाव मैं देना चाहूंगा हमारी एजुकेशन मिनिस्ट्री को, एनटीए को, जो कि लाने चाहिए पूरे एजुकेशन सिस्टम के अंदर, स्पेशली एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, कि हमारे ये जो एग्जामिनेशन होते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन होते हैं, इन पे लाखों लोगों का कैरियर टिका होता है। और इतने सारे लोगों को, आप जानते हैं कि हमारे देश में कितना सारा यूथ है, कितने सारे यंग लोग हैं, और इतने सारे लोगों को लटका के रखना कहीं ना कहीं अच्छी बात नहीं है। सबसे पहले अगर मैं बात करता हूं कि हमारी जो कल फाइनल आंसर कीज आई हैं, बहुत देर लगा दी फाइनल आंसर की लाने में इन्होंने। और देखो फाइनल आंसर की आई भी तो भी उसमें कुछ सवालों के आंसर जो चेंज होने चाहिए थे वो इन्होंने चेंज ही नहीं किए। जैसे आपका आरबीआई वाला क्वेश्चन था, आरबीआई की सब्सिडरीज वाला क्वेश्चन था, एक आपका इंटर ग्रुप कंफ्लिक्ट वाला क्वेश्चन था, एमएम थ्योरी वाला क्वेश्चन था। अब इनके आंसर चेंज होने चाहिए थे और आपने चेंज नहीं किए। और मजे की बात पता है क्या है कि हमारे पास कोई एवेन्यू नहीं है, हमें बस एक मौका दिया जाता है, चैलेंज दे दो, और वो चैलेंज एनटीए की मर्जी है, उसने मान लिया तो मान लिया, नहीं माना तो ठुकरा दिया। उसने आपको कोई कारण नहीं देना, कोई रीजनिंग नहीं देनी। तो ये चीज मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं थोड़ी सी गलत है कि अरे आप आंसर गलत दे रहे हो और उसे एक्सेप्ट भी नहीं कर रहे हो। एक्सेप्ट क्यों नहीं कर रहे हो उसका कारण भी नहीं दे रहे हो। तो थोड़ा सा मुझे लगता है यार these are dictatorial tendencies, और हमारे देश में डेमोक्रेसी है, तो ये चीजों पे कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ काम होना चाहिए। तो अभी मेरे मन में मैं सोच रहा था कि ऐसा क्या सुझाव हम दे सकते हैं, ऐसा क्या रिफॉर्म लेके आ सकते हैं कि जिससे ये चीजें थोड़ी सी कम हो जाए। जैसे मुझे लगा कि किसी भी क्वेश्चन के ऊपर अगर 100 से ज्यादा स्टूडेंट्स चैलेंज करते हैं, 100 से ज्यादा स्टूडेंट्स अगर उसे चैलेंज कर रहे हैं, तो कम से कम एनटीए को रीजन देना चाहिए कि उसका आंसर वो क्यों चेंज नहीं कर रहा है। अगर तो चेंज कर रहा है तो ठीक है, अगर चेंज नहीं कर रहा है तो एक्सप्लेनेशन दे, सोर्स बताए कि कहाँ पे ऐसी चीज लिखी हुई है, कहाँ से उसने ये क्वेश्चन उठाया, क्योंकि गलत आंसर आप दे रहे हैं, आप, आपको तो कुछ नहीं, आपने तो एक बार गलत आंसर दे दिया, जिसका यहाँ पे एक दो नंबर से पेपर लटक जाएगा, सिलेक्शन रुक जाएगा, उसका कितना टाइम खराब हो गया। इसके बाद ये वाला क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में चलता रहेगा, आपके हमारे कोर्स में चलता रहेगा, आपकी किताबों में चलता रहेगा, जो अलग-अलग ऑथर्स मार्केट में लेकर आ रहे होंगे और उसमें भी गलत आंसर ही छापते रहेंगे सब लोग। हम तो खैर उसे कर देंगे, स्टार मार्क कर देते हैं हम ऐसे क्वेश्चंस को कि भैया इसमें एनटीए ने गड़बड़ करी है, इसका आंसर गलत था, और कई सोर्सेज नहीं भी करते हैं। अब उनकी भी कोई गलती नहीं है, they are simply following the final answer key जो कि एनटीए ने इशू करी है। और फिर जो स्टूडेंट्स हैं वो कंफ्यूज रहते हैं कि अरे यार इसका आंसर ये कैसे हो सकता है, ये क्यों नहीं है। हमें भेजते हैं क्वेश्चन को कि सर ऐसा कैसे हो सकता है। तो अल्टीमेटली ये जो चीजें हैं ना, इनकी रेमिफिकेशंस बहुत ज्यादा हो जाती हैं और इस चीज को लेकर मुझे लगता है कुछ ना कुछ रिफॉर्म आना चाहिए। आपको क्या लगता है, आप मेरे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। आपके मन में जो भी बातें आ रही हैं आप भी जरूर शेयर कीजिए। मैं चाहता हूं कि एजुकेशन मिनिस्ट्री तक कहीं ना कहीं हमारी बातें पहुंच जाएं तो बहुत बढ़िया है। एनटीए तक हमारी बातें पहुंचे ताकि उसे पता लगे कि कितना गलत हो जाता है कई बार जो हमारे सीरियस और जेन्युइन एस्पिरेंट्स होते हैं उनके साथ, स्पेशली जो जनरल अनरिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, एक एक नंबर उनके लिए कितना कीमती होता है, कट ऑफ कितना हाई जाता है, सिलेक्शन की सीट्स कितनी कम होती है। तो ये थोड़ी सी चीजें कहीं ना कहीं मुझे गलत लगी और मैं ये बातें आपके साथ शेयर करना चाहता था। और अभी रिजल्ट को लेकर ही देख लो, रिजल्ट में कितना ज्यादा डिले इन्होंने कर दिया, कितनी सारी, कितना सारा टाइम अभी लगा दिया। अभी तो पहले पेपर आपने किया, कैंसिल हो गया, दोबारा से पेपर लिया, तो कम से कम इतना तो कर दो कि रिजल्ट फटाफट से जल्दी से निकाल दो। हमारे देश के अंदर इलेक्शंस होते हैं, अब इलेक्शन में मेरे ख्याल से ज्यादा लोग वोट डालते होंगे, इतना, इतने लोग नेट का पेपर नहीं देते होंगे, उसका रिजल्ट जल्दी आ जाता है, बट हमारा नेट का रिजल्ट लटका रहता है, नेट का रिजल्ट नहीं आता। तो मुझे लगता है कि इस एग्जामिनेशन सिस्टम के अंदर यहाँ पे भी रिफॉर्म्स की रिक्वायरमेंट है। जैसे आपने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया बनाया हुआ है, वैसे क्यों ना आप एक एग्जामिनेशन कमीशन ऑफ इंडिया भी बना दो जो इन सब चीजों को इंश्योर करे। जैसे वो इंश्योर करते हैं कि इलेक्शन सिस्टम जो है वो पूरा सही तरीके से चले, ट्रांसपेरेंसी से चले, टाइमली आपके रिजल्ट्स भी डिक्लेयर कराता है, सब चीजें सही ढंग से कंडक्ट हो रही है, इंश्योर कराता है। ऐसी हमारा एग्जामिनेशन कमीशन ऑफ इंडिया भी बनाइए। आपने भी देखा कि कितने सारे एलिगेशंस लगे पेपर के लीकेज को लेकर और अभी कितना रिजल्ट में डिले देखने को मिल रहा है। तो ये सारी चीजें उसकी जिम्मेदारी बनाई है कि वो चीजें चेक करेगा, वो इंश्योर करेगा कि कैसे हमें पूरा एग्जामिनेशन सिस्टम जो है उसे सही ढंग से चलाना है। क्योंकि हमारा जो यूथ है, हमारे जो यंग लोग हैं, आपके और मेरे जैसे लोग हैं, वो सभी कहीं ना कहीं सिस्टम से जुड़े हुए हैं और इस सिस्टम से ही कहीं ना कहीं हमारे घर चल रहे हैं। और अगर ये सिस्टम हिल जाएगा, ये सिस्टम खराब हो जाएगा, तो फिर सबको दिक्कत यहाँ पे आने वाली है। एंड इसके अलावा अब कई स्टूडेंट्स के मन में ये डाउट आ रहा है कि सर अभी दिसंबर का पेपर क्या होगा क्या नहीं होगा। इसको लेकर भी अभी काफी स्पेकुलेशन चल रहे हैं कि शायद पेपर पोस्टपोन हो जाएगा, डिले हो जाएगा, इसका रिजल्ट ही बहुत डिले से आएगा। तो ये सब स्पेकुलेशंस देखो पूरी तरीके से तो गलत नहीं है, बट फिर वही बात आ जाती है कि हमारे हाथ में चीजें बिल्कुल भी नहीं है।
एक परसेंट भी हमसे पूछा नहीं जाएगा नोटिफिकेशन लाने से पहले कि अरे एग्जाम December में करवा दे तो क्या तुम्हारी तैयारी पूरी होगी, क्या तुम तैयारी करके आ जाओगे December तक। हमसे कोई पूछने वाला नहीं है, हमें तो सिंपली ऑर्डर दिया जाएगा, आदेश दिया जाएगा कि जनाब December की इतनी तारीख को पेपर है, आपका एडमिट कार्ड आपको दो दिन पहले झटपट मिल जाएगा और आप फटाफट से पेपर देने जो भी सेंटर मिलेगा वहां पे आ जाना। तो हमारे हाथ में चीजें नहीं है। अगर आपको एनटीए बुलाता है कि अरे December में पेपर है, इस डेट को है, तो आपको जाना ही पड़ेगा, जितनी भी तैयारी आपकी हो, इट वुड नॉट मैटर। तो आई वुड रिकमेंड कि अभी आपका जो प्रिपरेशन है आप उसे इस सोच पे मत रोकिए कि अरे शायद December में पेपर नहीं होगा तो अभी तैयारी करने का कोई फायदा नहीं है। देखो पेपर आपका December में मान लो नहीं भी होता तो जनवरी में हो जाएगा, पेपर तो कंडक्ट होना ही है ना, और उसके लिए आपको पढ़ाई करनी है। तो पढ़ाई को लटकाने का, डिले करने का मेरे ख्याल से कोई फायदा नहीं है। आप अपनी जो प्रिपरेशन है उसे जल्दी से जल्दी स्टार्ट करेंगे तो उतना ही ज्यादा टाइम आपको मिलेगा, प्रैक्टिस भी कर पाओगे, एमसीक्यू भी लगा पाओगे। कंपटीशन लेवल बहुत ज्यादा है और मैं नहीं चाहता कि कहीं ना कहीं आपको छह महीने वेस्ट करने पड़े कि अभी आपका December में तैयारी नहीं हो पाई, फिर अगले साल जून में नंबर आएगा, अगले साल जून में आप पेपर दे सकेंगे, फिर उसका रिजल्ट भी पता नहीं कब आएगा, तो आपका पूरा का पूरा कैरियर डिले चला, चलता जाएगा। तो आई वुड स्ट्रांगली रिकमेंड कि अगर आप December के लिए तैयारी कर रहे थे तो करते रहो, अपना जैसे आपका प्रिपरेशन चल रहा था उसी स्पीड पे वैसे ही चलाते रहिए, क्योंकि मुझे कहीं ना कहीं अंदर से इंट्यूशन आ रहा है कि आपका पेपर December में टाइमली कंडक्ट वो करवाएंगे, बिल्कुल करवाएंगे। कई बार हमें पहले भी देखने को मिला है कि एक साल के अंदर तीन तीन पेपर उन्होंने कंडक्ट करा दिए, मार्च के अंदर पेपर हुआ और जून के अंदर भी पेपर कराया था, ऐसा लास्ट ईयर हमें देखने को मिला था। तो अभी भी ऐसा हो सकता है। तो आप ये सब चीजें मन से निकाल दीजिए कि अब December का पेपर नहीं होगा। तो ये कुछ बातें थी, ये मेरे मन की बात थी जो मैं आज आप, आप सभी के साथ शेयर करना चाहता था। बाकी जो आप लोग मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं वो भी शेयर कीजिए। अ, कहीं ना कहीं मैं चाहता हूं ये सुझाव ज्यादा दूर तक जाएं, ज्यादा लोगों तक पहुंचे, तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। आज के लिए इतना ही जी, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then good bye, take care, all the best.